में आप सभी का स्वागत है। हम जो फीडर टेक्निकल तैयारी करवा रहे हैं तो आपको सभी डाउट क्लियर करने के लिए और रेगुलर पढ़ाई करने के लिए आपको हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि हम समय समय पर जो भी आप डाउट हमें कमेंट्स करके भेजते हो उनको मैं क्लियर करता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ। तो आप सभी डाउट, जो भी आपके डाउट रहेंगे, सारे डाउट हम क्लियर करेंगे। मैं आपके साथ हूँ, आपकी जो भी समस्या होगी, जितने भी क्वेश्चन आएंगे मैं सबके डाउट क्लियर करूंगा। और आज के लिए मैंने जो 51 क्वेश्चन का एमसीक्यू बनाया है, तो 51 क्वेश्चन का एमसीक्यू हम करेंगे, लेकिन उसमें जो कुछ क्वेश्चन सरल रहेंगे, सिंपल रहेंगे, तो उनके बारे में मैं थोड़ा कम बताऊंगा और उसमें एक टाइमर लगाऊंगा। तो इस टाइमर के पहले आपको आंसर बताना है, जो टाइमर आपको इस वीडियो में मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, ताकि आप एग्जाम में जा कर के जल्दी से उस क्वेश्चन को बिना डाउट के आप क्लियर कर सकें। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, एसिटिलीन एक फ्यूल गैस है, इसमें कार्बन तथा हाइड्रोजन होती है जिनका प्रतिशत होता है। तो ये क्वेश्चन आप इसका आंसर सोच लीजिए, मैं इसका आंसर थोड़ा देर में बताऊंगा, लगभग 10 सेकंड में इसका आंसर बताऊंगा। आप इसका आंसर सोच लीजिए, लेकिन मैं इसको समझाता हूं थोड़ा। जो हमारी एसिटिलीन गैस होती है, एसिटिलीन गैस का सूत्र जो होता है वो सी टू एच टू होता है। तो सी टू एच टू में जो कार्बन हमारा रहता है वो हाइड्रोजन रहता है। कार्बन का जो परमाणु क्रमांक 6 होता है तो ये हमारा 12 के रेशियो में रहता है, और हाइड्रोजन का हमारा परमाणु क्रमांक जो 1 होता है वो ये 2 के रेशियो में रहता है। तो इसमें ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि कार्बन का जो रेशियो है वो बड़ा है और हाइड्रोजन का रेशियो है वो छोटा है, क्योंकि बारह अनुपात दो आ रहा है। आपने अपना आंसर सोच लिया होगा, तो मैं अपना आंसर बताता हूँ। इसका आंसर जो होगा बी आंसर राइट आंसर होगा, 92.3% कार्बन होगा और 7.7% हाइड्रोजन होगा। यदि आपने बी आंसर लगाया तो आपका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र है, तो अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है, तो आप टाइमर के पहले आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर यदि आपने सी टू एच टू लगाया है तो आपका राइट आंसर है, जो मैं पिछले क्वेश्चन में बता चुका हूं। Next question, oxy LPG flame का तापमान क्या होता है? तो इसके इसका भी आप आंसर लगाइए, मैं थोड़ा 5 सेकंड के लिए टाइमर देता हूं। इस क्वेश्चन का आंसर जो एलपीजी गैस फ्लेम का आंसर होगा वो होगा 2700 से 2800 डिग्री सी। अब इसके बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ।
एलपीजी जो होती है, एलपीजी गैस, ये थोड़ा एसिटिलीन से कम ताप देती है, क्योंकि एसिटिलीन जो गैस होती है ये अधिक पावरफुल होती है, जो हम फैक्ट्री लाइन में यूज करते हैं। एलपीजी जो गैस होती है उसको हम घरों में खाना पकाने के लिए यूज करते हैं, तो इसका टेम्परेचर उतना अधिक नहीं होता है जितना कि हमारा एसिटिलीन का होता है। तो यदि आपने आंसर सत्ताईस सौ से अट्ठाईस सौ लगाया तो आपका आंसर राइट आंसर है। Next question, oxy acetylene gas flame का तापमान है। देखिए जो मैंने पिछले क्वेश्चन में अभी अभी बताया है कि एसिटिलीन अधिक टेम्परेचर वाली गैस होती है, तो इसका आंसर आप लगा दीजिए, पाँच सेकंड का टाइमर देता हूँ। आपने आंसर लगा लिया है तो इसका आंसर यदि आपने डी लगाया है तो आपने सही लगाया है, आपका राइट आंसर है इकतीस सौ डिग्री सी से तैंतीस सौ डिग्री सी होता है। जो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम होती है उसका टेम्परेचर सबसे अधिक होता है तैंतीस सौ डिग्री सी, न्यूट्रल फ्लेम का टेम्परेचर बत्तीस सौ डिग्री सी, और जो हमारी कार्बोनाइजिंग फ्लेम होती है उसका टेम्परेचर इकतीस सौ डिग्री होता है, और वेल्डिंग का हाईएस्ट टेम्परेचर तीन हज़ार तीन सौ डिग्री सी इसी वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, oxo oxy hydrogen gas flame का ताप होता है। अब हमें इसमें बताना है कि हाइड्रोजन गैस भी होती है। जैसे अभी हम दो गैसें पढ़ चुके हैं, उनको भी याद रखिए। पहली गैस हम पढ़े थे एलपीजी गैस, दूसरी पढ़े हम एसिटिलीन गैस, और तीसरी गैस हम पढ़ रहे हैं हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन गैस का टेम्परेचर कितना होता है? तो हाइड्रोजन गैस का टेम्परेचर जो होता है वो एलपीजी से थोड़ा नीचे रहता है, यानी कि सबसे पहले हमारा आएगा एसिटिलीन, एसिटिलीन के बाद आएगा एलपीजी, एलपीजी के बाद आएगा हाइड्रोजन, तो तीसरे नंबर पर हमारा हाइड्रोजन आएगा। तो हाइड्रोजन का जो आंसर आपने लगा लिया होगा शायद, मुझे ऐसा लगता है। तो हाइड्रोजन यदि आपने बी आंसर लगाया हाइड्रोजन का चौबीस सौ डिग्री सी से सत्ताईस सौ डिग्री सी, तो हाइड्रोजन गैस फ्लेम का आंसर राइट आंसर होगा चौबीस सौ से सत्ताईस सौ डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जो चौथे नंबर की गैस फ्लेम होती है वो होती है ऑक्सी कोल गैस फ्लेम। जो कोल गैस होती है इसका टेम्परेचर चारों में सबसे कम होता है। तो आपने यदि इसका आंसर सत्रह सौ से उन्नीस सौ लगाया तो आपने गलत लगाया है, इसका अठारह सौ से बाईस सौ डिग्री सही आंसर होगा। ये आंसर इसका राइट आंसर होगा जो आपने लगाया होगा। अब ऑक्सीकोल गैस फ्लेम जो होती है चौथे नंबर पर होती है, तो चारों गैसों को याद रखना है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। सबसे अधिक तापमान देती है जो होती है एसिटिलीन गैस, दूसरे नंबर पर जो देती है वो होती है एलपीजी गैस, तीसरे नंबर पर जो होती है वो हाइड्रोजन गैस, और चौथे नंबर पर जो होती है वो सबसे कम टेम्परेचर अठारह सौ से बाईस सौ देती है वो होती है oxy coal gas flame. Next question हम करते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग होता है। तो हमारा जो ऑक्सीजन सिलेंडर होता है, ऑक्सीजन में O2 भरी जाती है, तो O2 gas एक इतनी खतरेदार गैस नहीं होती है, इसलिए इसे हमें लाल और मैरून करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग जो होता है वो काला होता है। डी आंसर आपने लगाया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, इसमें मैंने टाइमर लगाया है, आप इसका आंसर दीजिए, पाँच सेकेंड में रुकता हूँ।
टाइम आउट हो गया है, आप अपना क्वेश्चन का आंसर लगा चुके हैं। तो इसका आंसर जो लगाना है एसिड सिलेंडर का रंग, यदि मैंने एक बार पिछले वीडियो में समझाया था कि यदि मैरून और लाल दिया गया है तो आपको इसका answer maroon answer right answer करना है, लाल आंसर नहीं करना है। और यदि मैरून नहीं दिया गया है तो हम लाल आंसर लगा सकते हैं क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो यदि आपने ए आंसर लगाया तो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ऑक्सीजन का हॉज पाइप का रंग होता है। तो जो हमारा ऑक्सीजन सिलेंडर का हॉज पाइप होता है, आप इसका आंसर टिक कीजिए। आपने आंसर लगा लिया होगा। ऑक्सीजन हाइट हॉज पाइप का जो रंग होता है वो काला रंग का हॉज पाइप होता है, इसका डी आंसर राइट आंसर होगा। इसका सिलेंडर और पाइप काले रंग का होता है। Next question, acetylene hose pipe का रंग क्या होता है? एसिलिन हॉज पाइप जो होता है इसका रंग कभी मैरून नहीं होगा, हॉज पाइप का रंग हमेशा रेड रहेगा। जो एसिलिन का रंग होता है चाहे मैरून ऑप्शन में दिया हो चाहे ना दिया हो, लेकिन इसके हॉज पाइप का या जो जिस पाइप से गैस हमारी जाती है सिलेंडर से निकलकर नोजल तक, उस पाइप का रंग हमेशा लाल ही रहेगा। ऑक्सीजन गैस का प्रेशर सिलेंडर में रखा जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप टिक कीजिए। आपने आंसर टिक कर लिया होगा, सोच लिया होगा कौन सा आंसर होगा। मैं अभी इस आंसर के बारे में बताता हूँ। Oxygen gas pipe gas cylinder का जो प्रेशर होता है वो होता है 120 से 150 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। जो हमारा ऑक्सीजन सिलेंडर रहता है उसमें ज़्यादा प्रेशर होता है, क्योंकि जो हमारी कटिंग होती है या जो वेल्डिंग होती है वो ऑक्सीजन की मदद से होती है, ऑक्सीजन का प्रेशर ज़्यादा होना चाहिए। और जो हमारी एसिलिन होती है उसका प्रेशर कम रहता है, लगभग 15 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। तो आप एसिलिन का भी टेम्परेचर याद कीजिए और ऑक्सीजन का टेम्परेचर भी याद कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन तथा एसिलिन गैस रेगुलेटर में मुख्य अंतर है। तो हमारे जो रेगुलेटर होते हैं जहाँ से हम गैस खोलते हैं, तो ऑक्सीजन और एसिलिन के गैस के रेगुलेटर में क्या अंतर होता है हमें बताना है। बाहर में छोटे बड़े होते हैं तो इसका पहला आंसर तो गलत आंसर है, आप टिक कीजिए पहले इसका आंसर मैं बताता हूँ। आप सोच लीजिए इस आंसर को कि कौन सा आंसर सही होगा। केवल आपको फाइव सेकेंड मिलेगा आंसर को समझने के लिए। तो मैं इसका आंसर बताता हूँ। बाहर में छोटे बड़े नहीं होते, दोनों के जो रेगुलेटर होते हैं, जो बाल्ब होते हैं, सेम आकार के होते हैं। ऑक्सीजन रेगुलेटर में दाएं हाथ की चूड़ी होती है तो ये राइट लिखा गया है, क्योंकि जो हमारी राइट हैंड थ्रेड होती है वो ऑक्सीजन में होती है, सीधी वाली चूड़ी होती है, और जो उल्टे हाथ की चूड़ी होती है वो एसिलिन में होती है। तो नीचे जो सी नंबर पे लिखा हुआ है ऑक्सीजन रेगुलेटर में बाएं हाथ की चूड़ी, तो ये गलत लिखा हुआ है, तो इसका सी आंसर गलत होगा, सभी गलत हो जाएगा, तो इसलिए बी आंसर इसका राइट आंसर होगा। यदि आपने बी लगाया है तो आप बिल्कुल सही पढ़ाई कर रहे हैं और इसी तरीके से पढ़ाई करते रहिए। अगला है, ऑक्सीजन एसिटिलीन में उपसंयोजक का नाम है होता है जो बैकफायर से बचाता है, यानी कि हमारी जो आग होती है वो आग हमारी नोजल के अंदर घुसने से जो बचाता है उसको हम क्या कहते हैं। तो उसके लिए जो मैंने अभी तक आप लोगों को शायद ना बताया हो, तो उसके लिए जो हमारा होता है उसे हम बोलते हैं हॉज प्रोटेक्टर। जो हमारा हॉज पाइप प्रोटेक्टर होता है ये हमारे जो हमारी वेल्डिंग टॉर्च होती है या जो हमारी कटिंग टॉर्च होती है उस टॉर्च के पीछे वाले हिस्से में लगा होता है। इससे ये क्या होता है, हमारी जो आग को अंदर नहीं जाने देता है, क्योंकि ये गैस तो बाहर आ सकती है लेकिन गैस रिवर्स में अंदर नहीं जा सकती है, क्योंकि जो गैस बाहर आ जाएगी वो जल जाएगी। यदि जलती हुई गैस अंदर चली जाएगी तो हमारी जो आग होगी वो टॉर्च के अंदर पहुंच जाएगी, इसलिए उसे हम बोलते हैं हॉज प्रोटेक्टर। और आप इसको प्रोटेक्टर से भी समझ सकते हो। प्रोटेक्टर का मतलब होता है सेफ्टी देना। तो आपको यदि हॉज प्रोटेक्टर के बारे में जानकारी भी नहीं है तो जो बैक फायर से बचाता है और बचाने को प्रोटेक्शन कहते हैं, तो आप प्रोटेक्शन और प्रोटेक्टर से आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, बेंडिंग वेल्डिंग नोजल या टिप फ्लेम के साइज और ताप को नियंत्रित करती है, यह किस धातु की बनी होती है? यानी कि कुल मिला के वेल्डिंग नोजल या टिप, यानी नोजल के बारे में पूछा जा रहा है कि हमारी वेल्डिंग नोजल किसकी बनी होती है। तो ये कई बार मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि ये हमारी कॉपर की बनाई जाती है, क्योंकि कॉपर जो होता है हमारा ताप और विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है। इसीलिए हमारे जितने फ्रिज के पाइप होते हैं, एसी के पाइप होते हैं, हमारी कॉफ़ी बनाने वाली मशीन के पाइप होते हैं, सारे के सारे पाइप कॉपर के हल्के लाल रंग के बने होते हैं। और जो हमारे जितने भी गैस स्टोव वगैरह होते हैं उनके भी पाइप का जो मेन नोजल होता है, बाल्ब होता है, वो भी पीतल का या कॉपर का बनाया जाता है। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है इसके लिए। और हमारे पुराने वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके आप वहां से लिंक पर क्लिक करके आप हमारे पुराने मोस्ट वीडियो, अच्छे वीडियो देख सकते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, वेल्डिंग नोजल कितने नंबरों में मिलता है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको याद करवाया था, आप इसका आंसर लगाइए, फिर मैं इसके बाद आंसर बताता हूँ। टाइम आउट हो गया। तो दोस्त जो इसके नंबर होते हैं वो नंबर होते हैं इसके एक से नब्बे नंबर तक। जो हमारे नोजल का जो डाया रहता है, जो होल रहते हैं वेल्डिंग नोजल की, जो जिसकी गैस आती है और आग जलती है, वो एक से नब्बे नंबर तक होते हैं, याद कर लीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस वेल्डिंग करते समय वह चश्मा पहनना चाहिए। यानी कि हम इसमें गैस वेल्डिंग कर रहे हैं, इसमें आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि एक होती है आर्क वेल्डिंग, एक होती है गैस वेल्डिंग। तो गैस वेल्डिंग में हमें काले रंग के चश्मे की ज़रूरत नहीं होती है। यदि किसी दोस्त ने अभी जो पढ़ाई कर रहा है मेरे साथ और उसने काला रंग का चश्मा लगाया है तो उसने सोच विचार के काम नहीं किया है। आपको दिमाग से काम करना है। जो क्वेश्चन जितना सरल होता है उतना ही आपके नंबर ले जाएगा। आप कठिन क्वेश्चन सही कर लोगे लेकिन जो सरल क्वेश्चन होगा वो आपको धोखा दे देगा, इसलिए ध्यान से समझना है। इसमें हम फिल्टर लेंस का उपयोग करते हैं। जिन लोगों ने फिल्टर लेंस लगाया वो ध्यान से समझ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैस सिलेंडर को हमेशा रखना चाहिए। तो एक गैस सिलेंडर वाला एक क्वेश्चन आप अपने मन में सोचिए, कौन सा आंसर इसका बेटर होगा। हमें किस खड़ी अवस्था में रखना चाहिए, लेटी अवस्था में रखना चाहिए, टेढ़ी अवस्था में रखना चाहिए, उपरोक्त सभी। तो आपने आंसर टिक कर लिया है, तो इसको हमें खड़ी अवस्था में रखना चाहिए। तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर होगा। इसे हम अपराइट पोजीशन भी कहते हैं, इंग्लिश में अपराइट कहा जाता है और वैसे खड़ी अवस्था में रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सी एसिटिलीन के किस वाल्व को पहले बंद किया जाता है ताकि बैकफायर से बचा जा सकता है? बैकफायर जो होता है, हमारी टॉर्च क्या होती है, टॉर्च के अंदर आग चला जाता है या टॉर्च के मुँह पर पट पट की आवाज़ आने लगती है, चट-चट की आवाज़ आने लगता है। तो फायर से आप समझ जाइए, फायर का मतलब ये आवाज़ करने लगता है। जिस प्रकार से बंदूक से आवाज़ आती है, जब हम बंदूक चलाते हैं तो फायर का मतलब आवाज़ आने लगती है, क्योंकि इस पर कार्बन जमा हो जाता है नोजल पर। तो इसको रोकने के लिए इस पर हम क्या करते हैं, इसको हम एसिटिलीन वाल्व को बंद कर देते हैं। जब हमारा ईंधन ही नहीं आएगा तो ऑक्सीजन अपने आप थोड़ी जलेगा, तो हमारा टॉर्च जो होता है बुझ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, फ्लेम लुप्त हो जाने पर, यानी मान लीजिए कि हमारा टॉर्च जल रहा था और जलते जलते बुझ गया अचानक, तो जब अचानक बुझ जाता है तो इसमें क्या होने लगता है कि हमारा गैस निकलता रहता है दोनों एसिटिलीन और ऑक्सीजन गैस। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, हमें इसके लिए सबसे पहले ऑक्सीजन वाल्व को बंद करना चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन जलने की कोशिश करता है लेकिन उसको जलने के लिए एक माध्यम नहीं मिलता, ताप नहीं मिलता, क्योंकि फ्लेम हमारा लुप्त हो गया। वो लुप्त हो जाने का मतलब वो हमारे टॉर्च के अंदर घुस गया है फ्लेम। तो इसके लिए हमें सबसे पहले किसको बंद करना है, ऑक्सीजन को बंद करना है। ये ध्यान करने वाले क्वेश्चन है, ये ध्यान कीजिए, अच्छे से समझिए। उस ब्लो पाइप का नाम बताएं जो हाई प्रेशर और लो प्रेशर में प्रयुक्त होता है। तो ये भी क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ कई बार, आप भी इसका आंसर टिक कीजिए। ऐसा पाइप, बिलो पाइप या वेल्डिंग टॉर्च जो हाई प्रेशर पर भी चल जाता है, लो प्रेशर पर भी चल जाता है, तो हम इसे कौन सा पाइप प्रेशर वेल्डिंग जो हमारा बिलो पाइप रहेगा कौन सा वाला रहेगा, तो दोस्तों वो रहता है लो प्रेशर। लो प्रेशर वाला जो हमारा बिलो पाइप होता है, यानी कि जो हमारी नोजल होता है वो हाई प्रेशर पर भी चल जाता है, लो प्रेशर पर भी चल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम, न्यूट्रल तथा उदासीन फ्लेम में एसिटिलीन और ऑक्सीजन की मात्रा क्या होती है? न्यूट्रल अर्थात तथा नहीं लिखा है दोस्त, सॉरी, इसमें लिखा है न्यूट्रल अर्थात उदासीन। जो फ्लेम हमारी न्यूट्रल होती है, आपको मालूम है कि न्यूट्रल फ्लेम में जो हमारा एसिटिलीन ऑक्सीजन का अनुपात होता है एक अनुपात एक होता है। इसका मतलब होता है कि दोनों सेम मात्रा में रहती हैं, तो दोनों की मात्रा बराबर होती है। एक रेशियो कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में गैस की मात्रा अधिक होती है, यानी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम अब हमें बनाना है तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में भी दोनों गैसें रहेंगी, ऑक्सीजन भी रहेगी, एसिटिलीन भी रहेगी, लेकिन ऑक्सीडाइजिंग है तो हम ऑक्सीजन से समझेंगे। ऑक्सीडाइजिंग का मतलब ऑक्सीजन ज़्यादा होगी, तो ऑक्सीजन डाइजिंग फ्लेम में किस गैस की मात्रा अधिक होती है, ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है, क्योंकि इसका नाम ही ऑक्सीडाइजिंग है। जिसमें जिसकी मात्रा होगी उसी के अनुसार उसका नाम होता है। जैसे जो हमारी बेंच वाइज होती है, कास्ट आयरन सबसे अधिक होता है, माइल्ड स्टील भी होता है, गन मेटल भी होता है, लेकिन हम बाईस की धातु क्या बोलते हैं, बाईस की धातु हम कास्ट आयरन बोलते हैं, क्योंकि उसमें कास्ट आयरन का शेयर सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम मुख्य रूप से प्रयोग की जाती है, तो हमारी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम एक शुद्ध फ्लेम होती है, तो इसका आंसर आप लगाइए टाइमर के हिसाब से।
तो टाइमर टाइम आउट हो चुका है, तो इसने आपने इसमें पीतल आंसर यदि लगाया है तो आपका राइट आंसर पीतल है, क्योंकि पीतल सबसे अच्छी जो ब्रिजिंग होती है वो पीतल में होती है, इसलिए इसका आंसर राइट आंसर पीतल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बोराइजिंग फ्लेम में गैस अधिक होती है। कार्बोराइजिंग से समझिए आप, जैसे हम ऑक्सीडाइजिंग समझे थे कि उसमें ऑक्सीजन था, तो ऑक्सीजन था जब दोस्त तो ऑक्सीजन अधिक थी। अब कार्बोराइजिंग से समझिए, कार्बोराइजिंग को ऐसे समझिए काला, कार्बोराइजिंग मतलब काला, काला मतलब उसमें कार्बन अधिक निकल रही है, और कार्बन अधिक कब निकलेगी, उसमें हमारी एसिटिलीन की मात्रा अधिक रहेगी, क्योंकि एसिटिलीन जो होता है कार्बन बनाता है, ऑक्सीजन अच्छे से जलाता है, इसमें ऑक्सीजन कम रहेगी, एसिटिलीन अधिक रहेगी, तो हमारा एसिटिलीन ईंधन अच्छे से नहीं जल पाएगा, तो वो धुआं छोड़ेगा, धुआं काले रूप में होता है, इसलिए कार्बोराइजिंग फ्लेम, तो कार्बोराइजिंग में एसिटिलीन अधिक होती है। जबकि रासायनिक सफाई में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा हटके है, इसको ध्यान से समझिए। किसी भी जॉब की हमें रासायनिक सफाई करनी है तो उसमें किसका प्रयोग नहीं किया जाता, नहीं को ध्यान रखिए आप। तो मोबिल ऑयल, मिट्टी का तेल, तो मिट्टी के तेल से सफाई होती है, पेट्रोल से भी सफाई होती है, तारपीन के तेल से भी, मोबिल ऑयल से कोई सफाई नहीं होती। इसका राइट आंसर ए आंसर होगा। क्यों नहीं होगी? क्योंकि मोबिल मिल ऑयल जो होता है वो चिपचिपा होता है, तो ये किसी भी पार्ट को अगर हम इसके ऊपर डाल देंगे मोबिल ऑयल को पार्ट के ऊपर, तो ये हमारा पार्ट जो और चिपचिपा हो जाएगा, इसलिए उसकी सफाई नहीं हो पाएगी। जबकि यांत्रिक सफाई करने के लिए अभी हमने बताया था केमिकली सफाई, अब बताया है यांत्रिक सफाई। तो यांत्रिक सफाई में किसका उपयोग नहीं होता, इसमें हमें किसी उपकरण से सफाई करनी है तो उसमें नहीं उपयोग, नहीं वाला हमें बताना है। तो ग्राइंडिंग यांत्रिक सफाई होती है, चिपिंग यांत्रिक सफाई होती है, सैंड ब्लास्टिंग होती है, सैंड ब्लास्टिंग के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। कास्टिक सोडा घोल, तो ये साबुन पानी का घोल है, इसकी इसका केमिकली सफाई में हम उपयोग कर सकते हैं क्योंकि ये साबुन का घोल है, इसका यांत्रिक में नहीं होगा, इसके लिए इसका राइट आंसर डी आंसर होगा। पहले डी आंसर याद रखिए और नहीं को ध्यान रखिए, क्योंकि क्वेश्चन में जब नहीं आएगा आपका पलक झपकते आपका नंबर काट ले जाएगा और आप हाथ मलते रह जाओगे। अब हम सैंड ब्लास्टिंग बता देते हैं। सैंड ब्लास्टिंग क्या होती है, छोटे छोटे रेत के कण होते हैं जिनसे जिनको प्रेशर के द्वारा किसी जॉब के ऊपर छिड़का जाता है, जिससे उसकी सफाई हो जाती है। लेकिन दोस्त आपको अभी समझ में नहीं आया है, जिस प्रकार से हम मसाज करवाते हैं और मसाज करवाते समय एक स्क्रबर स्क्रब आता है, सॉरी स्क्रब आता है जिसको हम हाथों में लगाकर क्रीम के साथ अपने मुंह पर मलते हैं, जिससे हमारा फेशियल हो जाता है, मुंह का एकदम फेस साफ हो जाता है क्योंकि उसमें छोटे-छोटे कण होते हैं। तो इसी तरीके से लोहे को चमकाने के लिए लोहे का भी फेशियल करना पड़ेगा, और लोहे का फेशियल किससे होगा, स्क्रब से होगा। और लोहे के लिए स्क्रब जो होगा वो रेत के छोटे-छोटे कण होंगे। तो अब आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो ये मैकेनिकल के हैं तीन, एक मैकेनिकल का नहीं है, इसलिए डी आंसर राइट आंसर होगा।
पाँच मिलीमीटर मोटी प्लेट के लिए वेल्डिंग के लिए नोजल, नोजल साइज क्या होगा? पाँच मिलीमीटर मोटी प्लेट पर करना, तो इस क्वेश्चन को हमें थोड़ा ट्रिक से समझना पड़ेगा क्योंकि इसका कोई दूसरा तरीका नहीं है कि पाँच मिलीमीटर मोटी सीट है तो हम पाँच को कैसे समझेंगे। देखिए इसमें तेरह नंबर है तो पाँच में तेरह हम कैसे बनाएंगे इसको थोड़ा ध्यान रखिए। जैसे मान लीजिए पाँच ऐसे है तो पाँच ऐसी है तो हम इस डंडी को मिला देंगे, इस डंडी को जोड़ देंगे। तो जब हम इस डंडी को जोड़ेंगे तो इस तरीके से तीन बनना, जैसे कि पाँच से हम दोबारा से बता देते हैं, पाँच ऐसे है। अब हम इस डंडी को मिला देते हैं, इस डंडी को कैसे मिलाएंगे, इस डंडी को इधर हटा के इस डंडी को इधर मिला देंगे तो ये तीन बन जाएगा और तीन से तेरह होता है, इसलिए ये आंसर इसका राइट आंसर होगा। इसी ट्रिक से आप याद रखिए, आपको और परेशान होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 मिलीमीटर से अधिक मोटी प्लेटों के लिए। अब देख लीजिए आप इसमें 25 मिलीमीटर से अधिक मोटी प्लेटें हैं, यानी बहुत ही मोटी प्लेटों पर हमें ब्रेजिंग कार्य क्रिया करनी है। तो हमने आपको एक बताया था अभी कि जो गैस के नोजल साइज होते हैं वो एक से नब्बे नंबर तक होते हैं। तो भाई 25 मिलीमीटर से मोटी प्लेटें होंगी, बहुत अधिक मोटी प्लेटें होंगी। जब बहुत अधिक मोटी प्लेटें होंगी तो बड़ा नंबर चाहिए, तो इसका राइट आंसर नब्बे आंसर हो जाएगा, क्योंकि 25 और 25 से अधिक के लिए बड़ा नोजल साइज उपयुक्त होगा जो नब्बे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरक छड़ का गलनांक बेस धातु से होना चाहिए, यानी जिस ब्रेजिंग रॉड से हम किसी धातु को जोड़ते हैं तो उसका गलनांक क्या होना चाहिए, तो हमारी ब्रेजिंग रॉड का गलनांक कम होना चाहिए, क्योंकि ब्रेजिंग रॉड हमारी पिघलती है, इसमें जो हमारी बेस धातु होती है वो नहीं पिघलती है, ब्रेजिंग में केवल हमारी ब्रेजिंग रॉड पिघलती है, तो गलनांक कम होना चाहिए। Next question thirty number, flashback का निम्न में से सूचक नहीं है। फ्लैशबैक, अब इस फ्लैशबैक को समझिए, और एक होता है इसमें बैक फायर, वो भी मैं लिख देता हूं बैक फायर। अब फायर से आप समझिए, फायर जो होता है इसमें तेज आवाज आती है, टन की आवाज आती है, जब हम गोली चलाते हैं तो तेज आवाज आती है, तो इसमें बैक फायर में तेज आवाज आएगी, तो फ्लैशबैक में धीमी आवाज आती है, यानी बैक फायर की अपेक्षा धीमी आवाज आती है, आती तो है लेकिन धीमी आती है, क्योंकि फायर आप जानते हो जब हम किसी बंदूक से फायर करते हैं तो तेज आवाज आएगी, तो फ्लैशबैक से धीमी, तो इसका आंसर धीमी आवाज, ये आंसर राइट आंसर होगा। यदि आपको हमारी ये ट्रिक अच्छी लग रही हो, आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हो, तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें, लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, लेफ्ट वर्ड तकनीकी में वेल्डिंग जोड़ की ओर बनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लगाइए, मैं आपको टाइमर देता हूं, टाइम आउट। तो इसमें सबसे पहले हमें क्वेश्चन को ध्यान रखना, लेफ्ट वर्ड, लेफ्ट वर्ड, तो वर्ड से आप ध्यान रखेंगे। वर्ड में आपको ट्रिक बता देता हूं, वर्ड का मतलब होता है हम जिस तरफ जा रहे हैं, वर्ड का मतलब जिस तरीके से हमारा वार्ड होते हैं, A ward, B ward, C ward, तो हम बोल देते हैं ए वार्ड की तरफ जा रहे हैं, मतलब हम ए की तरफ जा रहे हैं, बी वार्ड की तरफ जा रहे हैं मतलब बी वार्ड की तरफ जा रहे हैं, सी वार्ड की, सी वार्ड, तो लेफ्ट वार्ड की तरफ हम लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं, तो इसमें दाएं बाएं से दाएं तो हमारा गलत हो जाएगा, दाएं से बाएं हमारा बी आंसर राइट आंसर होगा, क्योंकि हम इसमें दाएं से बाएं की तरफ जा रहे हैं, तो हम वर्ड से ध्यान रखेंगे। यदि लेफ्ट वर्ड है तो हम लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं, राइट वर्ड है तो हम राइट की तरफ जा रहे हैं, तो वर्ड से आप ध्यान रखेंगे।
सिल्वर सोल्डरिंग का तापमान रखा जाता है, तो जो हमारा सिल्वर सोल्डरिंग होती है तो ये मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, इसका जो टेम्परेचर होता है बी आंसर राइट आंसर होगा, साढ़े आठ सौ डिग्री सी तक होता है, साढ़े चार सौ डिग्री सी से ऊपर होता है और साढ़े आठ सौ डिग्री तक होता है जो सिल्वर सोल्डरिंग हमारी होती है। सिल्वर ब्रेजिंग में चांदी कितने परसेंट रखी जाती है, तो सिल्वर ब्रेजिंग सिल्वर से आप समझेंगे सिल्वर की मात्रा थोड़ा अधिक होनी चाहिए, तो ये चालीस से साठ परसेंट होती है। तो इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, यही एक वेल्डिंग ट्रांसफार्मर है जो एसी को टी डीसी में बदलता है। तो नॉर्मली जो हमारा बेल्ट ट्रांसफार्मर होता है वो कभी एसी को डीसी में नहीं बदलता है। एक क्वेश्चन में थोड़ा सा जो किताब वाले ने लिखा है या मैंने बनाया उसमें थोड़ा मिस्टेक किया है, कभी ट्रांसफार्मर एसी को डीसी में नहीं बदलता है, ट्रांसफार्मर एसी पर ही काम करता है, ध्यान रखिए। लेकिन ट्रांसफार्मर एक अलग से हम अटैचमेंट लगाते हैं, उसको क्या कहते हैं आप सोच लीजिए। इसका आंसर चार आंसर है, motor generator, engine generator, rectifier और उपरोक्त सही। तो आपने समझ लिया होगा, तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा रेक्टिफायर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, इस क्वेश्चन को आपको आंसर लगाना है, मैं बाद में इसका आंसर बताऊंगा। लॉन्ग आर्क में इलेक्ट्रोड टिप और जॉब की सतह के बीच की दूरी होती है। आर्क हमारी लॉन्ग आर्क है, इलेक्ट्रोड कोर वायर व्यास से कम, इलेक्ट्रोड कोर वायर डाया से अधिक, इलेक्ट्रोड कोर वायर डाया के बराबर। आपने आंसर लगा लिया होगा, अब मैं इसका आंसर बता दूं। सबसे पहले इस आंसर को हम कैसे समझेंगे, लॉन्ग आर्क। लॉन्ग आर्क का मतलब होता है लंबा, लंबा मतलब अधिक, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाए इलेक्ट्रोड कोर वायर डाया के व्यास से अधिक। कैसे, जैसे मान लीजिए ये जॉब है, ये हमारा इलेक्ट्रोड है, तो इसके बीच की जो दूरी रखी जाती है जॉब के और इसकी टिप के बीच की दूरी ये व्यास के बराबर रखी जाती है वैसे, लेकिन लॉन्ग आर्क बन रहा है तो ये दूरी अधिक हो जाएगी, यदि ये दूरी कम हो जाएगी तो शॉर्ट आर्क होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, इसका आंसर जो होगा बी आंसर राइट आंसर होगा। छोटी आर्क, देख लीजिए इसमें शॉर्ट आर्क दिया गया है जो मैं पिछले क्वेश्चन में समझा चुका हूँ। छोटी आर्क, छोटी का मतलब होता है शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब इसमें जो हमारे जो दूरी रहेगी जॉब और इलेक्ट्रोड के टिप के बीच की जो दूरी रहेगी वो हमारे कोर वायर के व्यास से कम रहेगी, तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। इस तरीके से आप यदि आप अच्छे से समझोगे आपको सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। आप डाउट मत लीजिए, आप टेंशन मत कीजिए, सारी टेंशन मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं उचित आर्क। एक मैंने देखिए अभी लॉन्ग आर्क बताया था, एक शॉर्ट आर्क बताया, उचित आर्क। उचित आर्क मतलब सही आर्क है, ना तो वो शॉर्ट है ना लॉन्ग है, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, जॉब की सतह और इलेक्ट्रोड के टिप के बीच की दूरी बराबर होनी चाहिए। तो इसका आंसर आपको आप तो समझ में आ ही गया होगा, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेट पोलारिटी में इलेक्ट्रोड नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है, यानी कि जो हमारी स्टेट दो पोलारिटी होती है हमारी, एक स्टेट पोलारिटी होती है और हमारी एक रिवर्स पोलारिटी रहती है। तो स्टेट पोलारिटी में हमारा कितना, आप ध्यान से समझिए, स्टेट पोलारिटी में जो हमारा करंट होता है वो जो पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है और इलेक्ट्रोड को नेगेटिव से। अब देखिए इसमें समझिए आप, पहले तो जो आंसर लगाने वाले हैं जिनको आता है थोड़ा बहुत वो सबसे पहले आंसर टिक कीजिए, ए आंसर है कि बी है कि सी है कि डी है, फिर मैं इसका आंसर बताता हूँ। आपने आंसर लगा लिया होगा क्योंकि इसमें कोई कैलकुलेशन तो करना नहीं। अब हमारी ट्रिक से समझिए, इलेक्ट्रोड नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब होता है माइनस, पॉजिटिव, पॉजिटिव का मतलब होता है प्लस। अब पॉजिटिव बड़ा होता है कि नेगेटिव बड़ा होता है, पॉजिटिव बड़ा होता है, यानी हमारा जॉब बड़ा होगा। जॉब मतलब जॉब पर करंट अधिक जाएगा, तो जॉब पर अधिक करंट जाएगा तो इसमें देख लेते हैं इसका सी आंसर। अब थोड़ा डिजिट आपको याद रखना पड़ेगी, हमने इतना ट्रिक आपको बता दिया। जॉब पर अधिक जाए तो जॉब पर छियासठ परसेंट करंट जाता है और इलेक्ट्रोड पर चौंतीस परसेंट करंट जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रोड नेगेटिव है। और इसका एक क्वेश्चन और समझ लीजिए, जब जॉब पर छियासठ परसेंट करंट जाएगा तो ये मोटी जॉबों के लिए रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी एक आने वाला है, क्योंकि छियासठ परसेंट करंट जॉब पे जाएगा तो जॉब ज़्यादा गर्म होगा, यानी मोटी जॉब में यूज करना चाहिए। और इलेक्ट्रोड पर चौंतीस परसेंट कम जाएगा तो इलेक्ट्रोड को कम करंट मिलेगा, जॉब को ज़्यादा करंट मिलेगा, अर्थात जॉब, जॉब की मोटाई जो होना चाहिए वो अधिक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, रिवर्स पोलैरिटी में अधिक ताप में होता। अब देखिए अभी हमने पढ़ा था स्टेट पोलैरिटी, अब ये रिवर्स पोलैरिटी। तो अभी हमारा जो पिछला क्वेश्चन था ये स्टेट पोलैरिटी का, इसमें हमारा अधिक ताप जा रहा था जॉब पर। अब इस क्वेश्चन में अधिक ताप किस पे जाएगा, इलेक्ट्रोड पर जाएगा, क्योंकि ये उसके जस्ट अपोजिट होती है रिवर्स पोलैरिटी। तो इसमें हमारा करंट जाएगा इलेक्ट्रोड पर, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिवर्स पोलैरिटी प्रयोग की जाती है। अभी अभी हमने बताया है कि रिवर्स पोलैरिटी में अधिक करंट जाता है इलेक्ट्रोड पर, यानी इलेक्ट्रोड हमारा ज़्यादा करंट लेगा, जॉब हमारा कम करंट लेगा। तो ये हमारा जॉब जब हमारा कम करंट लेगा तो हमारा सीट पतली होना चाहिए। अब इसकी मैं एक बहुत खास बात बताता हूँ, जब भी हम वेल्डिंग करते हैं, आर्क वेल्डिंग करते हैं, इलेक्ट्रोड वाली वेल्डिंग करते हैं, तो इसमें दोनों को एक साथ पिघलना चाहिए। जैसे ये इलेक्ट्रोड है और ये हमारी सीट है पतली बिल्कुल, तो इन दोनों को एक साथ पिघलना चाहिए। तो हम सीट को कम करंट देंगे, इलेक्ट्रोड को हम अधिक करंट देंगे, तभी तो दोनों एक साथ पिघलेंगे। इलेक्ट्रोड को अधिक करंट मिलेगा, ये इलेक्ट्रोड है, और सीट को कम करंट मिलेगा, सीट हमारी पतली है, तभी तो पतले जॉब के लिए रिवर्स पोलैरिटी। आदि हम इसको उल्टा कर देंगे तो हमारी सीट पिघल के बह जाएगी, इलेक्ट्रोड पिघलेगा भी नहीं। तो इसीलिए रिवर्स पोलैरिटी में दोनों की मेल्टिंग को, दोनों के पिघलने को कंट्रोल करने के लिए सीट पतली है तो कम करंट देंगे, इलेक्ट्रोड मोटा है तो अधिक करंट देंगे। तो रिवर्स पोलैरिटी इसके लिए होती है, पतली सीट के लिए। अब स्टेट पोलैरिटी आ गया। स्टेट पोलैरिटी में सबसे पहले क्वेश्चन में बताया था कि स्टेट पोलैरिटी में इलेक्ट्रोड पर जो करंट जाता है वो कम जाता है इलेक्ट्रोड पर, और जॉब पर करंट अधिक जाता है। तो जॉब पर अधिक करंट जाएगा तो ये मोटी जॉबों के लिए होना चाहिए, क्योंकि जॉब अधिक करंट लेगा मोटा जॉब तो मोटी जॉबों के लिए होती है। तो ये जो हमारी स्टेट पोलैरिटी होती है वो मोटे जॉबों के लिए होती है, और रिवर्स पोलैरिटी होती है वो पतले जॉबों के लिए होती है। वो करंट से ध्यान रखना है, क्योंकि जो हमारा इलेक्ट्रोड और जॉब जो पिघलता है आर्क वेल्डिंग में वो करंट के द्वारा पिघलता है।
प्राय इलेक्ट्रोड का कोर डाया कहाँ से कहाँ तक होता है ये हमें बताना है। एक क्वेश्चन मैं कई बार बता चुका हूँ, आप अपना आंसर टिक कीजिए। पाँच एम एम से नौ एम एम, तीन एम एम से दस एम एम, डेढ़ एम एम से दस एम एम और सवा तीन एम एम से three point one five M M से दस एम एम। तो इसका आंसर आप टिक कीजिए। आपने आंसर टिक कर लिया होगा, मैं इसका आंसर बताता हूँ। बी आंसर राइट आंसर होगा। यदि आपने बी आंसर लगाया आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो, सही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रोड का स्टब एंड होता है। ये क्वेश्चन यूपीआरवीएनएल के पेपर में आ चुका है और आप यूपीआरवीएनएल के पेपर लगाइए, आप हमारे चैनल पे जाकर आप यूपीआरवीएनएल के पेपर सॉल्व कर सकते हो, या फिर आपके पास जो पेपर पड़े हुए हैं, रखे हैं, उन पेपर से आप सॉल्व कीजिए, उसमें एक क्वेश्चन होगा और आपने यदि सॉल्व किया होगा तो आप इसका आंसर लगाइए, टिक कीजिए। फिर इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। चालीस से पचास एम एम, अस्सी से सौ एम एम, तीस से पैंतीस एम एम या कोई नहीं। तो इसका आंसर राइट आंसर होगा चालीस से पचास एम एम। स्टब एंड क्या होता है? जब हम वेल्डिंग करते जाते करते जाते तो हमारा इलेक्ट्रोड पिघलता चला जाता है, लेकिन लास्ट में एक टुकड़ा बच जाता है, उस टुकड़े को हम स्टब एंड कहते हैं। ये चालीस से पचास एम एम राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 3.2 एम एम के इलेक्ट्रोड के लिए करंट की मात्रा रखी जाती है। इसके लिए मैं वो ट्रिक बताने वाला हूं जो ट्रिक ना तो आपको किसी ने बताई होगी ना किसी किताब में लिखी होगी। ये ट्रिक आज के वीडियो की सबसे मोस्ट ट्रिक होगी। वैसे भी मैं बहुत सारी ट्रिक इसमें बता चुका हूं, लेकिन ये ट्रिक आपके लिए समझ लो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इतनी इंपॉर्टेंट होने वाली है कि आप सारी के सारे इलेक्ट्रोड जितने भी रहते हैं सबकी करंट की मात्रा आप निकाल सकते हो। इलेक्ट्रोड का डाया कुछ भी हो, कुछ भी हो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो जिनको जिनको आता है सबसे पहले आप हमारे ट्रिक का यूज कीजिए यदि आपको ट्रिक आती है, और आप इसका आंसर ट्रिक कीजिए। और जिसको किसी दूसरे टीचर ने सिखाया तो आप उस हिसाब से इसका आंसर लगाइए। मैं आपके लिए टाइमर देता हूँ। टाइम आउट आपका, आपने जो आंसर लगाया, यदि आपने इसका ए आंसर लगाया है तो ए आंसर इसका गलत है। यदि आपने बी आंसर लगाया तो बी आंसर भी गलत है। यदि आपने सी आंसर लगाया तो सी आंसर इसका सही है, डी आंसर इसका गलत है। अब कैसे, अब कैसे समझोगे डाया चेंज हो जाएगा, तो इसकी मैं ट्रिक बता देता हूँ। 3.2 एम एम का डाया है, हमेशा इसमें आपको 40 का गुणा करना है, 40 का गुणा, कोई भी डाया हो 40 का गुणा कर दोगे आपका राइट आंसर आ जाएगा। 40 का ध्यान रखना है बिल्कुल। 40 का गुणा करेंगे हम इसमें तो 120 122 के आसपास आएगा, तो इसका 90 से 130 एम्पियर राइट आंसर होगा। और ये ट्रिक सिर्फ आपके लिए है क्योंकि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लेम का सबसे गर्म भाग कौन सा होता है? तो फ्लेम का जो हमारी फ्लेम होती है टॉर्च की, उसका अंदर वाले भाग सबसे गर्म होता है, तो उसे हम भीतरी कोण या इनर भाग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य इलेक्ट्रोड किस लंबाई में नहीं होता है? सबसे पहले आपको नहीं का ध्यान रखना है, तो ये सारी लंबाई में इलेक्ट्रोड मिलते हैं, ये डी में नहीं मिलता है, तो हमारा राइट आंसर डी आंसर हो जाएगा। चित्र देखकर इस विरूपण को बताइए। तो सबसे पहले हमें विरूपण समझना पड़ेगा। विरूपण क्या होता है? त्रुटि होती है। क्या त्रुटि होती है? जैसे देख लीजिए हमारा जो बीच से झुक गया है। झुक कैसे गया है? क्योंकि हमने जब भी इसमें वेल्डिंग की तो इधर पे कोई धातु रखी थी, इधर भी रखी थी टिकाने के लिए, लेकिन बीच में हमने कोई भी चीज़ नहीं रखी, तो ये हमारा बीच से जब गर्म हुआ, जब हम वेल्डिंग की तो बीच से झुक गया। और इस प्रकार से जब हॉरिजॉन्टल कोई झुकावट लेता है तो उसे उस प्रकार की हम त्रुटि को या गलती को अनुदैर्ध्य त्रुटि कहते हैं। तो इसका answer A answer right answer हो जाए, अनुदैर्ध्य त्रुटि। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्र में दर्शाए गए दोष का नाम बताइए। तो इस वेल्डिंग में देखिए छोटे छोटे होल हैं, इस वेल्डिंग की जो बीड है, ये इसको हम बीड कहते हैं, जो बीचों बीच जो लंबी सी लाइन बनी हुई है तो इसे बीड कहते हैं, जो लाइन सी बनाई गई है। तो इस में छोटे छोटे होल हैं, तो इसे हम सारंध्रता, इसका जो है सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, वेल्डिंग बूथ की दीवारों का रंग किस प्रकार से रखा जाता है? तो वेल्डिंग बूथ की जो दीवारें होती हैं उनको हमें काला करना चाहिए, पीला करना चाहिए। इसकी वजह मैं बता देता हूँ कि वेल्डिंग में पराबैंगनी किरणें निकलती हैं, तो यदि दीवारों पर हम कोई वैसा रंग कर देंगे जो प्रकाश को दोबारा से परावर्तित कर देता है, तो जैसे ही हम वेल्डिंग करेंगे तो वो हमारा जो चिन्ह, जो हमारी चमक होगी वो दीवार तक जाएगी, वो दीवार से वापस होकर हमारे आँखों तक आएगी, तो हमारी आँखों को डैमेज कर सकती है। इसलिए दीवारों पर काला रंग करेंगे तो काला रंग उस चमक को अवशोषित कर लेता है, सूख लेता है, तो वो चमक दोबारा से रिवर्स वापस नहीं आती है। तो इसलिए काला या पीला रंग हम कर सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन हमारा जो है, चित्र में दिखाए गए औजार का नाम बताइए। तो चित्र में दिखाए गए औजार का नाम है अर्थिंग क्लैंप। इसे अर्थ क्लैंप कहते हैं क्योंकि जब हमारी वेल्डिंग होती है तो एक तरफ से फेस जाता है, दूसरी तरफ से अर्थ आता है। जब अर्थ और फेस टकराते हैं तो चिंगारी उत्पन्न होती है, चिंगारी उत्पन्न होती है तो हीट उत्पन्न होती है, और हीट उत्पन्न होती है तो हमारा लोहा पिघलता है, और लोहा पिघलता है तो वेल्डिंग हो जाती है। इसी तरीके से आप जब पढ़ाई करोगे, पढ़ाई करोगे, ज्ञान आएगा, ज्ञान आएगा, आप अच्छा पेपर कर पाओगे, अच्छा पेपर करोगे आपका सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन होगा, इसके बाद तो जो होना है वो आपको मालूम है। तो आज के लिए इतना ही, ओके, बाय बाय।